हेलो क्यूटीज़, आप सभी लोगों का स्वागत है movies Panghat में। आज हम बात करने वाले हैं ShiningJustForYou के एपिसोड थ्री की। एपिसोड की स्टार्टिंग होती है, ये भी का राजा अपने सैनिकों से बोल देता है कि हमारी सारी ट्राइब्स इकट्ठा होके अब हम बिल्कुल चाओ किंगडम को नष्ट कर देंगे और जो हमने अभी उसकी आर्मी को हराया है इसी अपने जीत वाले अभियान को हम आगे बढ़ाते रहेंगे और इस बार हम पूरे चाओ किंगडम को ख़त्म कर देंगे, इसलिए सब रेडी हो जाइए और सोलह साल से ऊपर के जितने लोग हैं सब इसमें फाइटिंग करेंगे। फिर दिखाते हैं ये भी के लोगों के और चाओ किंगडम के बीच फाइटिंग स्टार्ट हो जाती है। ये भी किंगडम वाले बहुत हिम्मत से लड़ रहे होते हैं और अपने दुश्मनों को हरा रहे होते हैं। इसको देख के चाओ किंगडम का Emperor बोल देता है कि इस टाइम ये भी की आर्मी बहुत ज़्यादा अच्छे से बिहेव कर रही है क्योंकि उनका राजा बहुत करेजियस है। अगर हम उसके राजा को ही हरा देंगे तो हमें हमारी जीत आसानी से मिल जाएगी। फिर Emperor ये भी के राजा के साथ फाइट स्टार्ट करता है और वहाँ के राजा को मार देता है। उसके मरते ही लिंग शुएंग के डैड को पता चल जाता है कि कुछ गलत हुआ है और फिर वो अपना एक बहुत पावरफुल स्पेल छोड़ते हैं और उस स्पेल के लिए कुछ पावर्स लिंग शुएंग के अंदर से भी निकल रही होती हैं। उसको होश नहीं होता, उसको बहुत ज़्यादा हॉट हॉट सा फील हो रहा होता है। और फिर जैसे ही लिंग शुएंग के डैड अपने उस स्पेल को छोड़ते हैं फिर भी Emperor को कुछ नहीं होता, जिसको देख के लिंग शुएंग के डैड काफ़ी ज़्यादा शॉक्ड हो जाते हैं और फिर वो और ज़्यादा स्पेल छोड़ते हैं बट फिर भी कुछ नहीं होता और फिर चारों तरफ आग ही आग दिखाते हैं। उसके बाद दिखाया जाता है कि चाओ किंगडम ने ये भी की आर्मी को हरा दिया और सब लोगों को अपना गुलाम बना लिया। और फिर Emperor अपने कमांडर इन चीफ जुइंग से बोल देता है कि ये ये भी के सारे लोगों को मैं तेरे पास ही छोड़ के जा रहा हूँ, अब तुम्हें ही इन सारे लोगों को आगे संभालना होगा और उस मिरर को ढूंढने के लिए अपनी जान लगा दो। फिर दिखाते हैं Emperor के साथ जो फीमेल जनरल थी वो Emperor से पूछती है कि उस लड़की का क्या करा जाए लिंग शुएंग का। तो Emperor कह देते हैं कि उसकी चिंता करने की ज़रूरत नहीं है, उसको भी स्लेव बना लो और साथ में किंगडम लेके चलो। ये भी कि सारी फीमेल्स को बंदी बनाकर लेके जाया जा रहा था, उनको कैरेज में बंद कर रखा था। तभी लिंग शुएंग सोच रही थी कि उसे यहाँ से निकलना ही होगा और रुई और वुयू को ढूंढना होगा। तभी वहाँ पर जो सैनिक थे वो एक लड़की को पकड़ लेते हैं और उसके साथ बदतमीज़ी करने लगते हैं कि हमारे किंगडम में जाके तो तुम्हें स्लेव बनना ही होगा, अभी थोड़ा सा कुछ कर लेते हैं। और वो काफ़ी ज़्यादा बदतमीज़ी दिखा रहे थे और ये सब और ये सब देखकर लिंग शुएंग को बहुत ज़्यादा गुस्सा आता है, उससे रहा नहीं जाता, वो उस लड़की को तो वहाँ से हटा देती है बट वो सैनिक जैसे ही लिंग शुएंग को देखता है वो उसको पकड़ लेता है, उसके साथ बदतमीज़ी करने लगता है और लिंग शुएंग उसी की तलवार निकाल के उसी को मार देती है। जैसे ही वो सैनिक मरता है और सारे सैनिक लिंग शुएंग को घेर लेते हैं उसको मारने के लिए, तभी लिंग शुएंग अपना वो टोकन निकाल के दिखा देती है जो उसको Emperor ने दिया था। तभी वहाँ पर जनरल जाई आना चाहते हैं, उनको पता चलता है कि उनके सैनिक कैसी हरकत कर रहे थे, तो वो अपने और सैनिकों को ऑर्डर दे देते हैं कि ये एक नमूना समझ लो, अगर किसी ने फिर से कुछ ऐसी हरकत की तो उसका अंजाम भी यही होगा। फिर दिखाते हैं लिंग शुएंग जनरल से बोलती है कि मुझे पता है कि तुम्हारे दिमाग में क्या प्रॉब्लम चल रही है, मैं उसको सॉल्व कर सकती हूँ, उसके बदले में तुम्हें मेरी एक हेल्प करनी पड़ेगी। जनरल कहते हैं कि ऐसा तुम्हें मेरे बारे में क्या पता है।
लिंग शुएंग बोल देती है कि मैंने बचपन से ही एस्ट्रोलॉजी सीखी है और ये भविष्यवाणी करना, ये सब कुछ मुझे पता है। मुझे पता है कि आप अपने वाइस जनरल की अस्थियाँ ढूंढ रहे हैं क्योंकि उसने आपको बचाने के लिए अपनी जान दे दी और मेरी हेल्प के बिना आप उसकी अस्थियों को ढूंढ भी नहीं पाएंगे। जनरल कहते हैं बदले में तुम्हें क्या चाहिए। लिंग शुएंग बोल देती है कि मुझे पता है अब हमें यहाँ से पकड़ के किंगडम में लेके जाया जा रहा है, वहाँ पर हमको गुलाम बना दिया जाएगा, बट मैं अपनी लाइफ ऐसे नहीं जीना चाहती, मुझे एस्ट्रोलॉजी डिपार्टमेंट में जाना है। जनरल कहते हैं कि पहले मुझे वहाँ पर जाने का रीज़न बताना पड़ेगा, वरना मैं तुम्हें वहाँ पर लेके नहीं जाऊँगा। लिंग शुएंग बोल देती है कि बचपन से ही मैंने ये सारी चीज़ें सीखी हैं, एस्ट्रोलॉजी मुझे पता है, तो मैं उसी डिपार्टमेंट में जा सकती हूँ जहाँ पे मेरा टैलेंट का कुछ यूज़ हो। फिर दिखाते हैं शाओ किंगडम में पहुँचते ही जनरल लिंग शुएंग को वहाँ से ले जाते हैं। और फिर लिंग शुएंग सोचती है कि मुझे किसी ना किसी तरीके से एस्ट्रोलॉजी वाले डिपार्टमेंट में जाना ही होगा, मुझे वहाँ पर काम करना है। फिर दिखाते हैं Emperor का दरबार लगा होता है और वो वहाँ पर सब में घोषणा कर देता है कि सत्रह साल पहले जो मैं काम नहीं कर पाया था अब वो काम पूरा हो चुका है, मैंने अपनी पूरी ज़मीन सबको इकट्ठा एक कर दिया है, अब हमारा किंगडम सबसे बड़ा किंगडम हो चुका है और सारे लोग इकट्ठा हैं, तो अब हम एक सेरेमनी ऑफ स्टार्स करेंगे, जिसको सुन के लोग काफ़ी खुश होते हैं। बट वहाँ पर ही एस्ट्रोलॉजी डिपार्टमेंट के हेड मिनिस्टर जाई बोल देते हैं कि Emperor अभी ये करना ठीक नहीं होगा क्योंकि अभी अभी युद्ध ख़त्म हुआ है और इस सेरेमनी में ये होता है कि ज़मीन सारे मिनिस्टर्स वगैरह में बांट दी जाती हैं, अगर आप अभी ये काम करेंगे तो आपको आगे प्रॉब्लम हो सकती है। Emperor भी बोल देता है कि अब जब मैंने बोल दिया है कि सेरेमनी ऑफ स्टार्स होनी है तो वो होनी है और रूल्स मैं डिसाइड करूँगा कि अभी ज़मीन का कोई बंटवारा नहीं होगा। और फिर वो मिनिस्टर जाई से ही कह देता है कि कहीं आपको अपनी मिलिट्री पावर खोने का डर तो नहीं हो रहा है, इसलिए आप ये सेरेमनी कराना नहीं चाहते हैं। और फिर Emperor ऑर्डर दे देता है एस्ट्रोलॉजी डिपार्टमेंट को ही कि उन्हें एक डेट सोच के रखनी होगी जिस दिन ये सेरेमनी कराई जा सके, क्योंकि ये बहुत बड़ा इवेंट होने वाला है, इसको हिस्ट्री बुक्स में भी नोट किया जाएगा। फिर दिखाते हैं Emperor मिनिस्टर फैन से पूछ रहा होता है कि जब मैं यहाँ पर नहीं था तब मिनिस्टर जाई ने सब कुछ कैसा संभाला, क्या उन्होंने सब कुछ ठीक किया। मिनिस्टर फैन बोल देते हैं कि वैसे तो उन्होंने सब कुछ ठीक किया, बट उनके कुछ डिसीजन ऐसे होते हैं जो वो अचानक से ही ले लेते हैं। Emperor कहता है कि हाँ मुझे पता चला, उसने सेना को मेरी बिना परमिशन के ही वहाँ पर भेज दिया था, क्या तुमसे उसको रोका नहीं गया। और मिनिस्टर फैन कह देते हैं कि Emperor मुझे माफ़ कीजिए, मैं उनको रोक नहीं पाया, इसमें मेरी ही गलती है, और फिर वहाँ से चला जाता है। और ये सुन के Emperor कुछ सोच में पड़ जाता है। फिर दिखाते हैं एस्ट्रोलॉजी डिपार्टमेंट में जनरल जाई लिंग शुएंग को ले आते हैं और वो मिनिस्टर जाई को ये भी बता देते हैं कि एक लड़की है वो बहुत ज़्यादा टैलेंटेड है और वो एस्ट्रोलॉजी डिपार्टमेंट में आना चाहती है। ये सब देख के मिनिस्टर जाई उनको साइड में ले जाते हैं और वहाँ पे लिंग शुएंग अपना इंट्रोडक्शन देती है कि वो ये बी से आई है। और उसकी बात सुन के मिनिस्टर जाई बोल देते हैं कि एक कैप्टिव को तुम यहाँ पर ले आए, इसको तो यहाँ पर होना भी नहीं चाहिए, इसको मैं एक्सेप्ट नहीं कर सकता हूँ। बट लिंग शुएंग उनसे काफ़ी ज़्यादा प्लीड करती है और कहती है कि प्लीज़ आप मुझे एक चांस दे दीजिए, मैं हमेशा गुलाम बन के नहीं रहना चाहती हूँ।
मिनिस्टर जाई लिंग शुएंग की बात सुन लेते हैं, उसकी काफ़ी ज़्यादा प्लीडिंग भी सुन लेते हैं, बट वो मना कर देते हैं कि मैं तुम जैसों को अपने इस डिपार्टमेंट में नहीं रख सकता हूँ। और वो जनरल जाई से कह देते हैं, इसको यहाँ से ले जाओ। बट लिंग शुएंग उनसे फिर से प्लीड करती है कि प्लीज़ आप मेरी बात सुन लीजिए, मुझे पता है कि वो मिरर कहाँ पे है जिसको आप ढूंढ रहे हैं। मुझे पता है Emperor ने कमांडर इन चीफ को ये ऑर्डर दे रखा है कि जब तक उसे मिरर ना मिले वो यहाँ पर नहीं आ सकता है, और आप चाह रहे होंगे कि कमांडर इन चीफ यहाँ पर जल्द से जल्द आ जाएँ, तो मैं आपको बता सकती हूँ कि वो मिरर कहाँ पे है। मिनिस्टर जाई लिंग शुएंग की बात सुन के बोलते हैं कि मैं इतनी टाइम से कैलकुलेशन कर रहा हूँ, मुझे ही वो मिरर का कोई लोकेशन नहीं मिल रहा है, तो तुम्हें कैसे पता चलेगा। लिंग शुएंग कह देती है कि मैं आपको लोकेशन बता दूँगी, आप जनरल जाई को वहाँ पर भेज देना और वो खुद ही ढूंढ लेंगे कि वो मिरर उनको वहीं पर मिलेगा। मिनिस्टर जाई लिंग शुएंग की बात सुन के बोल देते हैं ठीक है मैं तुम्हें यहाँ पर रख लूँगा, बट तुम्हें कोई सैलरी नहीं मिलेगी, तुम्हें कोई पोजीशन नहीं मिलेगी, तुम्हें ऐसे ही काम करना होगा, तभी मैं तुम्हें प्रोटेक्ट कर सकता हूँ। ये बात सुन के लिंग शुएंग बहुत ज़्यादा खुश हो जाती है और मिनिस्टर जाई जनरल से बोल देते हैं कि अगर तुमसे पूछे कि ये लड़की यहाँ पे क्या कर रही है तो कह देना कि इसको मैंने यहाँ पर बुलाया था और ये मेरी परमिशन की वजह से यहाँ पे है। फिर दिखाते हैं लिंग शुएंग बता देती है जनरल को कि उनके वाइस जनरल की अस्थियाँ उनको कहाँ पर मिल सकती हैं। फिर दिखाते हैं एक शाही फरमान जारी होता है और जो Emperor के साथ फीमेल जनरल रहती थी उसने Emperor से मांग लिया था कि वो उनकी वाइफ बनना चाहती है और Emperor ने उसकी ये विश पूरी कर दी थी। उसको उन्होंने अपनी एक कॉन्क्यूबाइन बना लिया था, बट साथ में ये कंडीशन भी रख दी थी कि अगर वो उनकी कॉन्क्यूबाइन बनेगी तो फिर वो अपनी तलवार कभी नहीं उठा पाएगी और उसको अपनी पावर्स को भी सील कराना पड़ेगा। और कॉन्क्यूबाइन टियान इस सब के लिए तैयार हो गई थी। और टियान मनी मन सोच रही थी कि दस सालों से मैं Emperor की गार्ड थी और साथ में अपने विंग क्लैन की जासूस भी थी, बट अब मैं Emperor के लिए ही लॉयल रहूँगी। फिर दिखाते हैं कॉन्क्यूबाइन टियान वेट करती है Emperor के साथ डिनर करने के लिए, बट Emperor आते ही नहीं और फिर खबर आती है कि Emperor अभी बिजी हैं। फिर नेक्स्ट डे दिखाते हैं मिनिस्टर जाई लिंग शुएंग को सबसे इंट्रोड्यूस करा देते हैं और काफ़ी सारे इस बात को लेके लिंग शुएंग को criticism भी फेस करने पड़ते हैं। और साथ में मिनिस्टर जाई ने लिंग शुएंग से ये भी बोल दिया था कि तुम्हारी आइडेंटिटी यहाँ पर किसी को ना पता चले तो ही अच्छा रहेगा, वरना मैं भी तुम्हें नहीं बचा पाऊँगा। फिर दिखाते हैं मिनिस्टर जाई Emperor से मिलते हैं और उनसे बोलते हैं कि जो भी हमने ये बी के लोग पकड़े हैं अगर उनमें से कोई काम का है तो उसको बुला लिया जाए, क्योंकि एक वाटर वे बनना है उसमें वो लोग हेल्प कर सकते हैं, और बचे हुए लोगों को मार दिया जाए क्योंकि उन पर और ज़्यादा अपने फ़ंड खर्च करने से क्या ही फ़ायदा होगा। Emperor कहते हैं कि आपकी बात तो सही है, बट उन लोगों को मैं मारना नहीं चाहता, मैं उनको दूसरी जगह शिफ्ट करना चाहता हूँ। मिनिस्टर जाई को ये बात पसंद नहीं आती, वो Emperor से बोल भी रहे होते हैं कि उनको वहाँ पे और दिन रखने से क्या ही फ़ायदा होगा, उनको मार दिया जाए और वहाँ पर हमने जो अपने सैनिक भेज रखे हैं उन सबको वापस बुला लिया जाए।
और वो साथ में कमांडर इन चीफ के बारे में भी कहने लगते हैं कि उसको भी जल्द से जल्द बुला दिया जाए क्योंकि उसके ऊपर इतनी बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी दे दी है, वो नहीं संभाल पाएगा। बट Emperor बोल देते हैं कि वो सब कुछ कर लेगा और जो मैंने डिसीज़न ले लिया है वही का वही रहेगा। फिर दिखाते हैं लिंग शुएंग बैठी होती है, तभी उसका जो लॉकेट था उसमें से कुछ आवाज़ आती है जिसे सुन के वो डर जाती है, वो एकदम से लॉकेट को फेंक देती है। फिर उस लॉकेट में से आवाज़ आती है कि मैं एस्ट्रोलॉजर यून वैन हूँ, मैं कुछ अपना काम कर रहा था और फिर अचानक से मेरी बॉडी वहाँ से गायब हो गई और इस टाइम मैं सिर्फ एक स्पिरिट फॉर्म में ही हूँ और अभी मैं इस लॉकेट के अंदर हूँ। पर लिंग शुएंग को उसकी बात पे बिलीव नहीं हो रहा था, वो उसको बार बार टच करके देख रही थी और एस्ट्रोलॉजर बड़ा गुस्सा कर रहा था कि पागल लड़की मुझको ढंग से छुओ, ऐसे ऐसे मत करो। और वो लिंग शुएंग से ये भी कहता है कि तुम्हारे अंदर तो बहुत अच्छी पावर्स हैं, अगर तुमको अनसील कर दिया जाए तो तुम क्या से क्या कर सकती हो। पर लिंग शुएंग उसकी बात पे बिलीव नहीं कर रही थी और वो उस लॉकेट को जैसे ही फेंकने वाली थी, वो एस्ट्रोलॉजर उससे बोल देता है कि मैं तुम्हारी एक हेल्प कर सकता हूँ, तुम्हें अभी तक वो मिरर नहीं मिला ना, मैं तुम्हें बता सकता हूँ कि वो मिरर कहाँ पे है, बट उसके लिए मेरी एक कंडीशन है कि तुम्हें हेल्प करनी होगी मेरी बॉडी को फिर से बनाने में। फिर दिखाते हैं कैंप में जुइंग के पास एक शाही फरमान आता है जिसमें ये बताया गया था कि जो लोग काम के हैं सिर्फ उनको रखा जाए और जिनसे कुछ काम नहीं होता है उनको मार दिया जाए। इस बात को सुन के जुइंग खुद परेशान था कि Emperor ऐसा कोई निर्णय कैसे सुना सकते हैं, वो ऐसा डिसीज़न कैसे ले सकते हैं, हमारे Emperor तो इसी टाइप के थे भी नहीं। और यही बात वहाँ पे एक लड़का सुन लेता है और फिर यहीं पे ये एपिसोड फिनिश हो जाता है। अगर आपको ये पसंद आया हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, कमेंट्स करें and bye bye till next video.